उसमें जुकने देंगे कि शुरुआत इस वच की बड़ी ख़बर के साथ कर रहे हैं मुख्यमंत्री अर्विन के जिवाल को कोट ने 15 एप्रल तक के लिए तेहाड जेल भेज दिया है जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप हैरान हो जाएंगे, अर्विन केश जिवाल 15 तक तेहाड में रहेंगे, बलकि आज खबर यह है कि अर्विन केश जिवाल ने ED के सामने, पूश्ताच में, दो नाम ले लिए, दो नाम अर्विन केश जिवाल ने ले लिए, जो को हैरान कर दिया, तियार जाने से पहले, दिल्ली और दिल्ली में रहने वाले करीब 2 करोड लोगों के लिए, बहुत बड़ा सवाल पीछे, अर्विन केश जिवाल छोड़ गए, क्योंकि अर्विन केश जिवाल ने, किसी और का नहीं, अपने मंत्रियों का नाम ले लिया, आतिशी, सौरब भार्दुआज का नाम ले लिया, अपको भरोसा नहीं होगा, अर्विन के शिवाल में, इन दोनों का नाम ले लिया, डॉक्यूमेंट्स हैं मेरे हाथ में, और उन्होंने, ये एडी ने बताया कोट में, कि विजे नायर मुझे रिपोर्ट नहीं करता था, विजे नायर डिंट रिपोर्ट टु हिम, बट्टू आतिशी और सौरब भार्दुआज, ये एडी ने डॉक्यूमेंट्स कोट में प्रोड्यूस किये, जिसमें बताया, अर्विन के शिवाल ने दोनों के नाम ले लिया, आतिशी और सौरब भार्दुआज, अब सवाल उ जेल में केजिवाल कलब के सदस्यों में जल्दी कुछ और नए नाम जुड़ने वाले हैं, वैसे केजिवाल कैबिनेट की इन दो मंत्रियों में पहला नाम, मैंने आपको बताया, ये जो डॉक्यूमेंट है, जो अर्विन केजिवाल ने नाम लिया, दिल्ली की शिक्षा मं नी आतीशी सिंग, दूसरा ना दिल्ली के स्वास मंत्री सौरव भार्दवाज का, ये दोनों मंत्री अर्विन केजिवाल के काफी करीबी और विश्वास पात्र माने जाते हैं, अर्विन केजिवाल ने आतीशी का नाम लिया, अर्विन केजिवाल ने सौरभ भर्दवाज का नाम ले लिया वो कह रहे हैं कि विजे नायर मुझे ने रिपोर्ट करता था इन दोनों को करता था तो एक तरीके से वो यह मान रहे हैं कि कुछ गड़बड अगर है भी तो मेरा कोई लेना देना नहीं इन दोनों से पूछो आतिशी सिंग का नाम ले लिया सौरभ भर्दवाज का नाम ले लिया लेकिन आज अर्विन केजिवाल की वज़ा से दोनों के नाम शराब घोटाले में आ चुके हैं और आशंका इस बात विया कि अब दोनों भी जल एडी के रडार पर आ सकते हैं क्योंकि इन दोनों का नाम खुद अर्विन केजिवाल है शराब घोटाले में लिया है लेकि आज कोट में इडी ने कोट में बताया कि अर्विन केश जिवाल ने पूश्ताच में बताया कि शराब नीती गोटाले में गिरफ्तार आरोपी विजे नायर उन्हें नहीं बलकि आतिशी सिंग और सौरभार्दवाज को रिपोर्ट करता था इडी ने जब ये बात कोट में गई तब अर्विन केश जिवाल बिलकुल खामोश खड़े रहे सुनिये हुआ क्या कोट के अंदर क्या हुआ E.D. ने कोट में बताया कि अर्विन केज जिवाल ने काया कि विजे नायर आतिशी सिंग सौरभार्दवाज को रिपोर्ट करता था अर्विन केज जिवाल बिल्कुल खामोश खड़े रहे जबकि इनी केज जिवाल ने 28 मार्ट को अपने पक्ष में कोट में वकालत की थी अपने लिए खुद वकालत की लेकिन आज जब E.D. ने काया कि खुद अर्विन केज जिवाल ने बताया कि आतिशी सौरभार्दवाज ही आरोपी विजे नायर के बॉस थे तब आर्विन केज जिवाल E.D. के दावे पर बिल्कुल मौन खड़े रहे सामने खड़े ते सौरभार्दवाज और आतिशी दोनों भौट चक्के रहे रहे हमारा नाम कहां से आज़ा उन्होंने E.D. के दावे का अर्विन केज जिवाल ने खंड़नक तक नहीं किया E.D. ने जबता कि अर्विन केज जिवाल ने हूश्ताच में आतिशी और सौरभ हर्दवाज का नाम दे लिया उस वक्त आतिशी सौरभ कोट में मौजूद थे सवाल नम्बर दौ के आर्विन केज जिवाल ने आतिशी और सौरभ को धोखा दिया जैसा BJP आरोप लगा रही है सवाल नमर ती क्यारविन के जिवाल ने खुद को बचाने के लिए अपने दो मंत्रियों को फसा दिया सवाल नमर चार क्या अब E.D. इन डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पर सौरब हर दुआज और आतिशी से पूश्ताच करेगी और क्या? शराव घुठाले के आरूपी विजे नायर को बंगला क्यों कि आपको जानना चाहिए विजे नायर केलाश गहलोत के बंगले में रह रहा था तो अगर अरविन केज जिवाल की बात में दम है तो क्या शराब गोटाले क्या रूपी विजयनायर को बंगला सौरब और आतिशी की कहने पर दे दिया गया होगा और क्या सौरब आतिशी का नाम शराब गोटाले में आने से अब अर्विन केश जिवाल की पतनी सुनीता केश जीवाल की मुख्यमंत्री बनने का रास्ता क्या साथ हो गया है ये साथ सवाल क्योंकि आमादी पार्टी शीष्munnethrit में पहली पंक्ति के नेता या तो जेल में है या किसी ना किसी गोठाले में आरोपी या फिर गोठाले में उनका नाम आ चुका है जैसा कि आतिशी और सौरव या फिर वो विदेश में मतलब आप रागव चड़्डा जी विदेश में स्वातिमालिवाल जी भी कुछ कारणों से विक्तिकत वो भी USA में सवाल ये भी है कि आप गोठाले में अपने दो मंत्रियों का नाम अर्विन के जिवाल ने क्यो लिया डॉक्यूमेंट क्या है मैं एक बार आपको पढ़कर दिखाता हूँ ED ने दावा है on being asked about the extent of interaction and reporting of श्री विजे नायर to the RST जिए šнь मतलब अर्विन के जिवाल रेवन के जिवाल कर hacka देश्री व इनुंट रिपोर्ट टू हिम ज नायर प्रिप देशक विजे नायर मुजे रिपोर्ट नहीं करते आहरुन के जिवाल अथू आतिशी और Love वो तो आतिशी और सौरप को रिपोर्ट करते हैं ये EDK DOCUMENT में अर्विन केश्रिवाल थे हैं अर्विन केश्रिवाल के खरीब हो और पूर्व स्वासमंत्री सतेंद्र जयन पिषले 2 साल से जेल में हैं उन्होंने अर्विन केश्रिवाल का नहींलिया मनीर सी सोधिया भी खरीब एक साल से त्यार जेल में थे यह हैं उन्होंने भी एक कभी अर्विन के जिवाल का नाम लिए संजे सिंग खरीब छे महीने से त्यार में नाम ने लिया उन्होंने अर्विन के जिवाल का विजे नाय करीब सोला महीने से त्यार में इन मेंसे किसी ने केजी रिवाल का नाम नहीं दिया, पर अर्विन केज रिवाल सिर्फ 11 दिन E.D. का स्टेडी में रहे, 11 दिन, उन्होंने अपने ये खुलासा आ गया, दो मंत्रियों, आतिशी और सौरप भारतवाज का नाम दिया, इसलिए सवाल ये कि केज रिवाल ने भी किया भी इनके जिवाल ने, और अपने आपको मतलब आतिशी और सौरप का नाम लेकर खुद को करतित शराब गोटाले से अलग कर लिया है, 11 दिन उनकी पूछटाच हुई है, पूछटाच पूरी हो गई है, अदालत ने दोशी नहीं का, उनको जेल में क्यों डाला है? उनको ये लगा कि ये बेल का केस नहीं है, और माननिय मुख्यमंतरी अर्विंद केज रिवाल जी की कस्टडी एक्स्टेंट करने की आवशकता है, ये कोट का फैसला है, बार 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 आमादमी पार्टी लीडर्स की बेल रिजेक्ट हो रही है, क्योंकि जो भी जांच लेकि बड़ा सा फाल ये है कि शराबनीती होटाले में अब एडी अगर आतिशी और सौराभार द्वाज को पूछताच के लिए नोटिस भेजती है, अब अगर एडी बुलाती है, तो फिर अब जिम्मेदार मोधी सरकार को ठेराया जाएगा या फिर अर्विंद केज जिर आज जो लोग जो नेता जो पाटियां पुराना भुला कर अर्विंद के जिवाल को बचाने के लिए उनका साथ दे रही है, क्या अपने ही मंत्रियों के खिलाफ के जिवाल के कतित कबूल नामे से ये मेसेज नहीं जाएगा, कि वो खुद को बचाने के लिए अपनों को ही फसा सकते हैं, अगर सौरब हर्दुआज और आतिशी अगर शराब नीटी गोटाले में फसते हैं, तो क्या इंडी घठबंदन अब भी ये कह पाएगा, ये सब बीजेपी की साज़ेश है, तो अर्विंद केज जीवाल दोनों का नाम ले रहे हैं, ये विजे नाहर कौन है जो नाम आप बार-बार सुन रहे हैं, इसका शराब नीटी गोटाले में बार-बार जिक्रा आ रहा है, और जिसके लिए अर्विंद केज जीवाल ने का, कि वो आतिशी और सौरब हर्दुआज को रिपोर्ट करता था, ये बतासे, बताने से पहले आपको जाना चीए है कि तेहार जेल में अर्विंद केज जीवाल कलब के कितने नेताओं की मौझूदगी दर्ज हो चुकी है, तेहार में मुख्य मंत्री अर्विंद केज जीवाल जेल नमर दो में रखे गया है, जेल नमर दो, शराब नीटी गोटाले में ही उनके सयोगी मनीर से सो दिया, जेल न अब देके आब आपको बताते हैं विजेनायर विजेनायर, यह जो नाम बारबार आप सुन रहे हैं इसमें भी एडी के डॉक्युमे में विजेनायर का झिक्र शराब नीथी को ठाले में बारबार ओरा वो जो रहा मामूली कारे करता नहीं बलकि पार्टी का कम्यूनिकेशन सेल मीडिया हेड विजन आयर केजिवाल का बहुत क्लोज केजिवाल और विजन आयर के वाटसाप चैट दोनों के करीबी रिष्टों को दिखाते हैं एडी ने भी का कि विजन आयर कई शराब कारोबारियों से शराब नीती लागू करने कर ने कर रहा था लेकिन जिस अधिकार से इस बात का जवाब हार्विन केजिवाल ने नहीं दिया विजन आयर खुद कह चुका है कि वो मंतरी कैलाश यहलोट के बंगले पर रहे कर शराब नीती बना रहा था कैलाश यहलोट के बंगले में विजन आयर रह रहा था CM को रिपोर्ट नहीं करता था ये धावाब मुक्य मंतरी के कैम्प आफिस में कानु कर रहा था लेकिन इडी ने काया कि केज़िवाल ने इन बातों पर कोई साफ जवाब नहीं दिया आपके नेता अब सुनिए एक और खुला सा आपके नेता हैं एंडी गुपता ये ट्रेजरार है जब इनके बयानों को केज़िवाल के सामने रखा गया तो इनको confused के दी अर्विन केज़िवाल में आम आदनी पार्टी के ट्रेजरार एंडी गुपता ले अपने स्टेटमेंट में कहा था कि चुनाब के दरान राज्ये का प्रभारी कौन होगा ये खुद अर्विन केज़िवाल ते करते हैं इस दावे के उलट अर्विन केज़िवाल में अपनी पार्टी के नेताओं को confused जिकरार दे दिया इडी ने कोट को ये भी बताया कि अर्विन केज़िवाल जांच को गुम रहा कर रहे है और वो अपने electronic device के password भी नहीं दे रहे है कोपरेट नहीं कर रहे है ऐसी तथ्यों के अदार पर कोट ने केज़िवाल को 15 एप्रल तक न्याइक हिरासप ने भीज़ दिया पहले मुख्य मंत्री होंगे दिली के जोकी त्यहाड में होंगे उटाले बाजी करने वाले लोगों पर कठोर कारवाई होनी चाहिए 15 अप्रेल तक न्याइक हिरासप में केज़िवाल आज तिहाड में केज़िवाल की पहली राव शराब भुटाले में किरे अरविन केज़िवाल को आज एक बार फिर दिली की राव दिवनी कोट से तकड़ा छटका लगा 11 दिन की E.D. की रिमान के बाद अब केज़िवाल को 15 अप्रेल तक न्याइक हिरासत में भेज दिया गया है जिसके बाद आज उनकी पहली राथ तिहाड जेल में बीतेगी तिहाड में अरविन केज़िवाल को जेल नंबर 2 में रखा गया है इस जेल में आम तोर पर उन कैदियों को रखा जाता है जो कोल्ट की तरफ से किसी भी मामले में कनविक्ट होते है तिहार के बाहर की क्या तस्तीर है वो भी आपको दिखाते देखे ये रोड की दूसरी तरफ जो छोटे छोटे ठेले चोटे चोटे चाय की दुकाने थी उन सब को सुरक्षा के मद्दे नजर बंद करा दिया गया है दुकानों के बाहर भी पुलिस वालों की तैनाती नजर आ रही है सुरक्षा के कारणों की चलते इन सबी को दुकानों को ढखने के लिए बंद करने के लिए कह दिया गया है इसे पहले दिल्ली के दो मंतरी सतेंद्र जैना और मनिश्ट सोधिया पहले ही तिहार जेल में हैं इसके अलावा राजसभा सांसद जो आमादमी पार्टी के संजे सिंग विट हारवे हैं और केजरिवाल को जेल भेजे जाने के खलाब विरोध प्रदेशन करने लगी। अर्विन केजरिवाल की पत्नी सुनीता केजरिवाल ने केबिर सरकार पर ताना शाही का आरोप लगाया। तो बीजेपी का कहना है कि कूल्ट के अंदर केजरिवाल का जूट पूरी तरह एक्सपोज हो चुका है। अगर आपको चुपाने को कुछ नहीं था तो आपको देने चाहिए और आप के पास चुपाने को बहुत कुछ हैं क्रुडों रुपया जो आपने कठा किया है शराब गोटाले में उसके सारे सबूत फोनों में हैं जो आप फोन नहीं देना चाहते हैं। अंदर किज्रिवाल जेल नंबर दो में रहेंगे और इस जेल में वो अकेले ही रहेंगे कुछ दिनों पहले ही आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग को दो नंबर जेल से पांच नंबर जेल में शिप्ट किया गया है जबकि बोर्व डिप्टी सीयम मनेश से सूधिया को जेल नमबर एक में रखा गया है। केजरिवाल की पार्टी के एक और नेता सत्चेंद्र जैन तिहार की साथ नमबर जेल में रखे गये हैं। और शराब घोटाली की एक और आरोपी के कवीता को लेडी जेल जेल नमबर छे में रखा गया है। इन तमाम हाई प्रोफाइल नामों के बाद अब खुद केजरिवाल भी तिहार जेल में पहुँच गये हैं। और उन्हें जेल में किताबें पढ़ने की अनुमती मांगी है। निकलते ही कैदियों की सेल और बैरक को खुल दिया जाता है। जेल में कैसे गुजरेंगे केजरिवाल के दिन। सुबह के नाश्टे में करीब साड़े च्छे बज़े चाय और ब्रिट दिया जाता है। नहने के बाद उसको अगर गोड जाना हो या फिर मुलाकात करनी हो तो कैदी उसके लिए तयार होता है। साड़े दस बज़े के गरीब दाल, सबजी और पांच रोटी या चावल कैदी को दिया जाता है। इसके बाद दोपहर बारे बज़े से तीन बज़े तक कैदी जेल के अंदर बन रहते हैं। साड़े तीन बज़े के खरीब कैदीयों को चाय और दो बिसक्ट दी जाती है। फिर शाम चार बज़े के खरीब अगर कोई अपने वकील से मिलना चाहे तो मिल सकता है। शाम साड़े पांच बजे रात का खाना दिया जाता है जिसमें एक दाल, सबजी, पांच रूटी या चावल मिलता है इसके बाद शाम साड़े छै बजे से साथ बजे के करीब सभी कैदियों को सेल में बंद कर दिया जाता है इसके अलावा जेल के अंदर कैदियों को टीवी देखने की सुविधा भी होती है और अगर किसी को जेल में कोई शारिरिक निकत होती है तो हर समय डॉक्टर उतलब रहते हैं मतलब केजरिवाल को अब जेल के अंदर खुद को उसी रूटीन में ढालना होगा जो तिहार के जेल में सभी खैदियों के लिए तै किया गया है केजरिवाल को एडी की रिमांड पूरी होने के बाद राउ जेवनी कोट में पेश किया गया था जहां एडी के तरफ से कोट में धलील रखी गई कि वो जाच में सहयोग नहीं कर रहे हैं जाच एजनसी को मिसलीट कर रहे हैं दुनों पक्षों की दलीले सुनने के बाद कोट ने उन्हें 15 अपरेल तक न्याइक हिरासत में भेज दिया है लेकिन आरोब प्रत्यारोब की राजनेती अमने का नाम नहीं ले रही है वो हिरासत से सत्ता की सियासत करने वाले मुक्षमंत्री तो रही चुके थे और अब अभी तक उन्होंने जुडिशल कस्टडी के बाद भी कोई उत्तर नहीं दिया है इससे यह बहुत साफ हो जाता है कि सारा विपक्ष जिस आरोपी को बचाने के लिए प्रयास कर रहा था न्यायला की दृष्टी में वो गंभीर आरोप है साफ देखने को मिल रहा है कि कैसे पीमले कानून का हमारे देश में दुरूपयोग कर रही है भाजपा कैसे अपनी एजनसी का दुरूपयोग कर रही है भाजपा अभी सरत रेड़ी से साथ करोड लिया जो उसके अरेस्ट के बाद उसके बाद वो सरकारी गवा बना उसके बाद बेल होती है उसके बयान के आधार पर मुख्यमंत्री जी की गिरफतारी हुई है ऐसे बयान पर किसी पॉकेट मार की गिरफतारी ना हो जिस बयान पर एक सिटिंग मुख्यमंत्री की गिरफतारी हुई है मैं अक्सर जिलो में कही बार कईदियों से मिलने जाता हूँ अब मैं सोच रहा हूँ कि एक दिन तियार भी चलू थोड़ा कुछ मोटिवेस्टनल स्पिकर्स को भी लेके जाओं हम भी कुछ बात करें जिससे साय दिनलों के अंतरात्मा जागे और जो दिली को लूटे हैं जिनके कारण जुगियों का विकास नहीं हुआ जिनके कारण नाले नहीं बन पाए जिनके कारण नालियां बजबजाई हैं जिनके कारण बुजुर्गों का पिंसन कट गया जिसक के कारण दिल्ली की गलियां टूटी पड़ी हैं शायद वो फंड रिलीज हो कि कि